Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पर फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो SSC CHSL 2022 का जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और ये नोटिस को देखकर बहुत सारे लोग जो है इस बार शॉक्ड होने वाले हैं क्योंकि एग्जाम पैटर्न भी चेंज हो चुका है। ओके, टीयर टू का जो पैटर्न है वो चेंज हो चुका है, सेम उसी तरीके से जिस तरीके से सीजीएल का चेंज हुआ था। ओके, तो ये तो एक्सपेक्टेड था ही कि सीजीएल के बाद जो है आपको सीएचएसएल में भी जो है नोटिफिकेशन चेंज आपको दिखेगा, है ना। तो क्या है वो सभी चीज, इसका पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, तो बहुत ही आपको ध्यान से देखना है। तो देखिए सीएचएसएल का जो नोटिफिकेशन है वो आपका क्या है नोटिस, वो आप देखिए। तो date for submission of online application, okay, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो फॉर्म भरने का जो टाइम है वो आपका 6 दिसंबर से लेकर 4 जनवरी 2023 तक है, यानी कि इतना टाइम आपको दिया गया है फॉर्म को फिल करने के लिए। तो इसका मतलब ये नहीं कि लास्ट डेट का आपको वेट करना है, है ना। अच्छा टाइम माना जाता है कि जिस दिन आया उसके पाँच दिन तक आप अच्छे से फॉर्म को पढ़ के सारा कुछ समझ कर और आराम से जो है उसके यानी कि 15 दिसंबर से लेकर 20 दिसंबर तक जो है आप लोग सभी लोग इसके पहले पहले तक फॉर्म अपना फिल कर लेंगे। ओके ओके लास्ट डेट का तो आपको देखना ही नहीं है, इसीलिए लास्ट डेट के चक्कर में पड़ना नहीं है, बस आपको 15 दिसंबर तक फॉर्म को फिल कर लेना है। अब देखिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट है वो है ये आपका schedule of tier one exam, computer based examination होने वाला है आपका, और इसका जो टाइम है वो है फरवरी मार्च 2023, यानी कि फरवरी और मार्च में आपका एग्जाम होगा। तो ये एक्सपेक्टेड आप ये एक्सपेक्ट आप कर सकते हैं कि 20 फरवरी के बाद ही आपका होने वाला है ये टीयर वन का एग्जाम सीएचएसएल का। और जो टीयर टू का जो शेड्यूल है वो आपको बाद में बताया जाएगा, to be notified later. Okay, यानी कि देखा जाए तो दिसंबर स्टार्ट हुआ है, यहाँ आपके पास टाइम है, जनवरी टाइम है, और समझिए कि फरवरी में कुछ दिन का टाइम होगा, यानी समय बहुत कम है आपके पास सीएचएसएल के लिए। ओके, तो एकदम से आपको रेड अलर्ट पे रहना है तैयारी का। अब देखिए scheme of tier one examination, tier one examination का स्कीम क्या है, तो जैसे पहले था वैसा ही है, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ्स और आपका जीए है। इंग्लिश में आपका टोटल 25 क्वेश्चंस रहेगा 50 मार्क्स के लिए, रीजनिंग में भी 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स के लिए, मैथ्स भी 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स के लिए, और जीके भी आपका 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स के लिए, यानी कि टोटल 100 क्वेश्चंस रहेंगे। कितने मार्क्स के लिए? 200 मार्क्स के लिए रहेंगे आपके ये सीएचएसएल का टीयर वन एग्जाम।
ओके, तो देखिए, और टाइम आपको मिलेगा टोटल एक घंटा का टाइम, यानी 60 मिनट्स का टाइम आपको दिया जाएगा 100 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। और देखिए निगेटिव मार्किंग भी है 0.50 मार्क्स, यानी एक क्वेश्चन आपने गलत करा तो सीधे 0.50 मार्क्स आपका डिडक्ट हो जाएगा, और अगर एक क्वेश्चन आपका सही हुआ तो दो मार्क्स आपको मिल जाएगा, ठीक है, इसका भी ध्यान रखना है। अब जो सबसे ज्यादा शॉकिंग चीज है वो है आपका scheme of tier two examination, क्योंकि आप जानते हैं कि पहले जो टीयर टू का एग्जाम था वो क्या था, उसमें तो सिर्फ आपका डिस्क्रिप्टिव का पेपर होता था, है ना, हंड्रेड मार्क्स के लिए, जिसमें आपको एसे और लेटर लिखने होते थे। लेकिन अब ऐसे काम नहीं चलेगा, अब सबको, सब सब्जेक्ट को चाहिए फुल इज्जत एग्जाम पास करने के लिए। तो देखिए यहाँ पर आपका है सेक्शन वन में क्या क्या, तो मैथ्स है और रीजनिंग है। मैथ्स के टोटल सिक्स थर्टी क्वेश्चंस रहेंगे, है ना, और रीजनिंग के भी टोटल थर्टी क्वेश्चंस रहेंगे, यानी कि सिक्सटी क्वेश्चंस रहेगा आपका मैथ्स और रीजनिंग को मिलाकर, और हर एक क्वेश्चन के लिए आपको मिलेगा तीन मार्क्स, यानी टोटल वन एट्टी मार्क्स का होगा आपका ये सेक्शन वन, ठीक है। और इसके लिए आपको टाइम मिलेगा एक घंटे का, है ना। तो मैथ्स और रीजनिंग भी आपको अब अच्छे से करना पड़ेगा टीयर टू को पास करने के लिए, ओके। उसके बाद देखिए सेक्शन टू में है आपका इंग्लिश और जीके। इंग्लिश के टोटल फोर्टी क्वेश्चंस और जीके के टोटल सिक्स ट्वेंटी क्वेश्चंस रहेंगे, यानी कि फोर्टी प्लस ट्वेंटी हो गए आपके टोटल सिक्सटी क्वेश्चन, और हर एक क्वेश्चन के लिए आपको मिलेगा तीन मार्क्स, यानी आपका यहाँ भी वन एट्टी मार्क्स हो गया सेक्शन टू में, और इसके लिए भी आपको एक घंटे का टाइम दिया जाएगा। और सेक्शन थ्री का मॉडल वन है आपका कंप्यूटर नॉलेज, जिसमें टोटल आपका फिफ्टीन क्वेश्चंस रहेगा, हर एक क्वेश्चन के लिए तीन, यानी फोर्टी फाइव मार्क्स हो गए आपके कंप्यूटर के भी, यानी थ्री सिक्सटी हो गया आपको इन दोनों को मिलाकर, और फिर फोर्टी फाइव ये हो गया, यानी कि चार सौ पाँच मार्क्स का आपका ये हो गया टोटल सेक्शन वन, जिसके लिए आपको दो घंटा पंद्रह मिनट का टाइम मिलने वाला है, है ना। उसके बाद देखिए सेक्शन टू, ये आपका स्किल टेस्ट है, टाइपिंग टेस्ट है, ये आपका सेक्शन टू है। अब यहाँ देखिए इंपॉर्टेंट चीज है कि tier two will include following three section having two module each. Three section में होंगे, दो मॉड्यूल है। सेक्शन वन आप देखिए लिए मैथ्स और रीजनिंग है, सेक्शन टू में आपका इंग्लिश और जीके है, और सेक्शन थ्री में आपका कंप्यूटर और स्किल टेस्ट है। टीयर टू जो एग्जाम होगा वो दो सेशन में होगा, सेशन वन और सेशन टू, ठीक है, सेम डे पे होगा, on the same day, same day पे आपका होने वाला है session one session two. Session one में क्या क्या रहेंगे, तो सेशन वन में रहेंगे, इसमें आपका क्या रहेगा, तो section one, section two and module one of section three, यानी कि ये सेक्शन रहेगा, फिर से आपका ये सेक्शन रहेगा, और सेक्शन थ्री का मॉडल वन होगा आपका ये। तो यानी जो दो सेशन में जो आपका एग्जाम होगा, तो जो एक सेशन है वो इन तीनों को मिलाकर है, इन तीनों को, जिसके लिए आपको दो घंटा पंद्रह मिनट का टाइम मिलेगा। और जो सेकंड सेशन होगा उसमें आपका ये स्किल टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट होगा।
और यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि it will be mandatory for the candidate to qualify all the section of tier two. Mandatory है आपको क्वालिफाई करना दोनों सेक्शन में, ठीक है, सभी सेक्शन में आपको क्वालिफाई करना है टीयर टू में, टीयर टू के लिए। ओके, तो जल्दी से जाइए, अच्छे से फॉर्म को फिल कीजिए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा इस, इस नोटिस का, है ना, वहां से आप डाउनलोड कीजिए, इसको बढ़िया से पढ़िए और उसके बाद जो है आप चार से पाँच दिन का टाइम लेकर और इसका फॉर्म को फिल कर दीजिए, है ना। और इस बार तो आपको गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि जीए के लिए आपको सोचना नहीं है। अभी देख ही रहे हैं सीजीएल का जो एग्जाम हो रहा है उसमें कितने सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं अपने वीडियो से, और आपके लिए तो मैंने ब्रह्मास्त्र की बुक भी निकाला है, इस पे बाद में डिस्कस करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, है ना, और कैसे क्या करना है वो आपको बाद में बता दिया जाएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जो है ऑल the best.